हाय एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे टाइम लैप्स फोटोग्राफी एपिसोड में। मैं हूं नवीन और मेरे साथ है मेरे कोलीग रोहित, जो Nikon India technical team से हैं।
Hi Naveen.
Hi.
Time lapse photography के बारे में बात करना हमेशा बहुत दिलचस्प लगता है, काफ़ी मज़ेदार लगता है। टाइम लैप्स फोटोग्राफी का प्रोसेस ही अपने आप में बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होता है और आखिर में जो रिजल्ट्स आते हैं वो भी इंटरेस्टिंग होते हैं।
या इनफैक्ट इसे करने में बहुत मज़ा आता है। मैं कह सकता हूं कि आज करीब करीब हर वीडियो में टाइम लैप्सेस देखने को मिल ही जाते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। तो नवीन, क्या तुम हमारे दर्शकों को बता सकते हो कि टाइम लैप्स फोटोग्राफी क्या होती है?
क्यों नहीं? ठीक है, अ, अगर हम टाइम लैप्स की बात करें रोहित, तो क्या आपने वो वीडियोस देखे हैं जहां बादल तेजी से हिलते हैं, या फिर आपने देखा होगा कि दिन फटाफट से रात में बदल जाता है, या फिर तारे आपको आसमान में चलते हुए नजर आते हैं, और ये सब टाइम लैप्स फोटोग्राफी से ही होता है। तो बेसिकली जो इमेजेस एक लंबे समय तक कैप्चर की जाती हैं, उन सबको कंप्रेस करने के बाद हमें एक वीडियो मिल जाता है। और टाइम लैप्स को समझाने का शायद ये सबसे सिंपल तरीका है, लेकिन इसको थोड़ा सा टेक्निकल होकर बताते हैं।
देखिए, टाइम लैप्स फोटोग्राफी एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें कैमरा एक सर्टन इंटरवल पर मल्टीपल इमेजेस क्लिक करता है और फिर कैमरे की इनबिल्ट कैपेबिलिटी इन फोटोज को कंबाइन करके एक स्टनिंग वीडियो में तब्दील कर देती है।
और ये वीडियो फुल एचडी होता है।
हाँ, ये फुल एचडी वीडियो होता है।
हाँ बिल्कुल। अ, अब अगर हम इंटरवल टाइमर फोटोग्राफी को देखें तो इसमें कैमरा समय के नियमित अंतराल पर अलग-अलग पिक्चर्स खींचता है, जिससे आपके पास ज़्यादा बेहतर कंट्रोल होता है हर फ्रेम पर, और ये सब मिलकर एक बेहतरीन टाइम लैप्स वीडियो बनाते हैं। अब आपको एक अच्छा टाइम लैप्स वीडियो बनाने के लिए पिक्चर्स को वीडियो एडिटिंग सॉफ्टवेयर में इंपोर्ट करना होता है और रिक्वायरमेंट्स के मुताबिक एडजस्टमेंट्स करनी होती हैं बस।
मुझे लगता है कि अब हमें ऐसी जगह पर चलना चाहिए जहां टाइम लैप्स के सारे एलिमेंट्स मौजूद हों।
बिल्कुल।
तो तुम्हें क्या लगता है कहाँ चलना चाहिए?
You know Rohit, Kerala ही एक ऐसी जगह है जहां नेचर हम्म। खुद को आपके सामने अनफोल्ड करके रख देती है। आपको नेचर के सारे की एलिमेंट्स एक ही फ्रेम में मिलते हैं, तो मुझे नहीं लगता कि टाइम लैप्स को शूट करने के लिए इससे बेहतर कोई जगह हो सकती है।
क्या बात है, बढ़िया प्लान है।
तो चलो फिर चलते हैं केरला।
या।
हाँ चलो।
ओके रोहित, अब हम फाइनली केरला पहुँच ही चुके हैं।
हाँ।
यहाँ हम कुछ टाइम लैप्स वीडियो शूट करेंगे, लेकिन इससे पहले कि हम शूट करें, तुम्हें ये जगह कैसी लग रही है? मतलब देखो जरा।
नवीन, सच कहना पड़ेगा, यहाँ बहुत ही खूबसूरत व्यू है और यहाँ वो सारी चीज़ें मौजूद हैं जो टाइम लैप्स वीडियोस के लिए चाहिए होती हैं।
एग्जैक्टली एब्सोल्युटली
यहाँ बहुत सारा मिस्ट है और फॉग भी दिखाई दे रहा है और ये सब कुछ बहुत ही डायनामिक लग रहा है और सही सेटिंग्स के साथ हम एक अच्छा टाइम लैप्स वीडियो बना सकते हैं।
या राइट राइट अब सेटिंग्स की बात करते हैं जो बहुत ज़रूरी हैं, तो ध्यान से करना होगा।
हम्म बिल्कुल।
स्पेशली जब टाइम लैप्स फोटोग्राफी की बात आती है, तो जैसा कि हमने पहले भी बताया है, यह ऐसा प्रोसेस है जिसमें कैमरा फोटो खींचता रहता है।
या
तो हर इमेज के बीच में एक समान अंतराल होना चाहिए, जरा सा भी अंतर नहीं आना चाहिए।
या
अगर आया तो पूरा काम खराब हो जाएगा। ओके?
बिल्कुल बिल्कुल।
अब आ, अगर आप सोच रहे हैं कि आपके कैमरे में ये फीचर है या नहीं, तो बता दें कि आजकल ऑलमोस्ट हर एफएक्स कैमरे में, जो कि हमारी फुल फ्रेम रेंज है, उसमें built in time lapse feature होता है।
या
इसके अलावा आजकल डीएक्स कैमरा में भी इंटरवल टाइमर होता है, जो कि बिल्ट इन टाइम लैप्स की तरह ही होता है, लेकिन वो स्टिल इमेजेस को क्लिक करता है।
सही कहा। हाँ, बिल्कुल सही कहा। टाइम लैप्स एक ऑटोमेटेड प्रोसेस होता है जिससे अपने आप मूवी बन जाती है, लेकिन यहाँ इंटरवल में आपको अपने आप सब कुछ सेट करना पड़ता है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
टाइम लैप्स वीडियोस में सेटिंग्स का बहुत ध्यान रखना पड़ता है।
या एग्जैक्टली
आपको सही सेटिंग के साथ अपनी लोकेशन चुननी पड़ती है और वो आप पर डिपेंड करता है कि आप किस तरह की मूवमेंट में अपना इंटरवल चूज कर रहे हैं।
एब्सोल्युटली या तो चलो देखते हैं कि हमें कैसी सेटिंग्स यूज करनी है। अब ये काफी आसान लग रहा है, नहीं?
हाँ।
ये है D750 जिसको हम यूज कर रहे हैं नए 20 mm 1.8 लेंस के साथ। मुझे इसका वेरी एंगल बहुत ही ज्यादा पसंद है।
सच कहा, क्योंकि ऐसी सिचुएशंस में आप यही चाहते हैं कि कुछ फ्रेम करूं तो काफी आसान हो जाता है फ्रेम करना।
हाँ, एग्जैक्टली या और हाँ, मुझे बार बार झुकना भी नहीं पड़ता है, इसलिए ये बहुत आसान लगता है।
हम्म।
सेटिंग्स के बाद पहला लेसन या पहली सलाह है शूट मैनुअल, क्योंकि सब कुछ आपके कंट्रोल में होना बहुत जरूरी है।
एब्सोल्युटली।
मैनुअल मोड पर गलती करने की कोई गुंजाइश नहीं होनी चाहिए।
सही कहा।
प्लस आपकी सेटिंग्स भी एक जैसी होनी चाहिए, वेरिएशन नहीं होने चाहिए, फिर चाहे लाइट चेंज ही क्यों ना हो रही हो। तो पहले जैसा मैंने कहा कि मैनुअल मोड पर शूट करें।
हम्म हम्म।
दूसरा, इमेज क्वालिटी पर ध्यान दें, फिर क्लाउडी वाइट बैलेंस सेट करें।
क्लाउडी, क्लाउडी अच्छा रहेगा।
एब्सोल्युटली। पिक्चर कंट्रोल, जैसा कि हमारे नए डीएसएलआर में ये फ्लैट फीचर है, तो वीडियो बनाते हुए इसे फ्लैट पर ही रखें।
फ्लैट अच्छा रहेगा।
एब्सोल्युटली। अब हमें सबसे ज्यादा टाइम लैप्स मेन्यू पर कंसंट्रेट करना होगा, जैसा कि हमारे कैमरा में दिया गया है।
हम्म, आपका इंटरवल इस बात पर निर्भर करेगा कि आपका सीन कितना डायनामिक है।
Exactly.
अगर बादल तेजी से हिल रहे हैं तो इस मामले में आप बेसिकली छोटे छोटे इंटरवल्स ही चुनेंगे, लेकिन अगर कोई धीरे चलता हुआ क्लाउड या सब्जेक्ट है तो आप लार्जर इंटरवल चुनेंगे।
या राइट एब्सोल्युटली। तो जैसा कि अभी आप यहां देख सकते हैं कि अगर आप लगातार इन क्लाउड्स को देखें तो ये तेजी से नहीं हिल रहे हैं, है ना?
हाँ, तो मेरे हिसाब से इस सिचुएशन में हमें कुछ लॉन्गर लेना चाहिए। हाँ।
या लॉन्गर से हमारा मतलब इंटरवल ड्यूरेशन से है। तो अगर मैं यहां चार सेकंड सेट करता हूं तो इसका मतलब है कि हर चार सेकंड में कैमरा एक इमेज शूट करता रहेगा, है ना?
बिल्कुल सही।
तो इसलिए मैं अपने कैमरे में चार सेकंड सेट कर देता हूँ।
ये बहुत अच्छा रहेगा।
शूटिंग टाइम का मतलब बेसिकली होता है कि आप कितनी देर तक कैमरा से शूट करना चाहते हैं, यानी पिक्चर्स क्लिक करना चाहते हैं। अब मान लीजिए कि हम इस बादल को लेफ्ट से राइट की तरफ जाते हुए कैप्चर करना चाहते हैं, यानी ये मूवमेंट कैप्चर करना चाहते हैं, तो हम वैसे ही एक फेयर आइडिया लगा लेते हैं कि शायद ये 30 मिनट में हो जाएगा, क्योंकि मूवमेंट स्लो है।
हाँ।
क्या लगता है?
हाँ, बिल्कुल सही कहा तुमने। इसे सेट करने का दूसरा तरीका यह है, जैसे ही आप एक बार इंटरवल या शूटिंग टाइम चूज करते हो तो आप क्या देखते हो कि ये जनरली आपके लिए टाइम कैलकुलेट कर देता है कि वीडियो की ड्यूरेशन क्या होगी।
राइट। या
तो
या बल्कि ये आपके वीडियोस के आउटपुट ड्यूरेशन को भी दिखाता है, तो ये आपको बता देगा कि आपका वीडियो 10 सेकंड लंबा है या फिर ये 12 सेकंड लंबा है। अभी ये 12 सेकंड का है।
12 जनरली थंब रूल के हिसाब से कम से कम 10 सेकंड का वीडियो बनाते हैं और इससे जनरली आपको बहुत अच्छा पर्सपेक्टिव मिलता है।
राइट राइट एग्जैक्टली एग्जैक्टली. इस सीन को शूट करने के लिए मैं इसे 50 मिनट के लिए सेट कर दूंगा।
50 मिनट्स अच्छा रहेगा।
या तो आई होप हम सब बहुत कुछ अच्छे से समझा रहे हैं। शूट करने का टाइम 50 मिनट है, तो इन 50 मिनटों में कैमरा हर चार सेकंड में एक इमेज शूट करता रहेगा।
एब्सोल्युटली।
तो अब मैं इसे बंद कर देता हूं। और एक जरूरी टिप, अपने कैमरे को पहले ऑटो फोकस कर लें, अपना फोकस लॉक करें और लेंस को एम मोड में कर दें। ऑटो फोकस फीचर होने की वजह से कैमरा हर शॉट में ऑटो फोकस करता रहता है, तो इसलिए फोकस को मैं लॉक कर रहा हूं और मैनुअल मोड में डाल रहा हूं।
एम मोड या
अभी मैं सामने वाली रोड पर फोकस ले रहा हूं, क्योंकि आप देख सकते हैं कि ये इस शॉट का मिड ग्राउंड है।
हाँ,
मेरी सेटिंग्स हैं F10 पर। इनफैक्ट मैं इसे F11 पर कर देता हूं। ये मुझे अच्छा डेप्थ ऑफ फील्ड देगा।
आपको हमारा लैंडस्केप एपिसोड देखना चाहिए। F11 बहुत ही अच्छा होता है क्योंकि हमें मोस्टली सब कुछ फोकस में रखना होता है और सब कुछ शार्प दिखाई देता है।
बिल्कुल सही। चलो एक स्टिल इमेज को शूट करते हैं, देखते हैं कि इमेज का एक्सपोजर कैसा आ रहा है।
ये एक्सपोजर चेक करने का अच्छा तरीका है इससे पहले कि आप शुरू करें।
या एग्जैक्टली. तो मेरे ख्याल से ये बहुत बढ़िया है। या तो एक बार स्टिल इमेज को लॉक करने के बाद आपको लगता है कि एक्सपोजर ठीक है, तो अपना फोकस लॉक कर दें।
हम्म,
अब हम टाइम लैप्स में वापस जाते हैं और अब ये सेट है। अब स्टार्ट बटन को प्रेस करते हैं। ध्यान से सुनो, कैमरे के साउंड को कुछ सेकंड्स तक ध्यान से सुनिए जरा।
सुनिए, देयर यू गो.
या हाँ बिल्कुल।
आपको आवाज सुनाई दे रही होगी। ये बेसिकली हमारे सेट किए हुए टाइम पर पिक्चर्स क्लिक कर रहा है।
या फोर सेकंड्स।
फोर सेकंड पर। हाँ
या तो हर चार सेकंड के बाद ये पिक्चर क्लिक करता रहेगा। तो रोहित, कैमरे को इसका काम करने देते हैं और हम लोग यहां से चलते हैं।
हाँ
चलो खड़े हो जाओ।
हाँ बिल्कुल।
मुझे नहीं लगता कि यहाँ इंटरवल टाइमर के लिए और कुछ शूट करने लायक है। व्यूअर्स को अच्छे से समझाने के लिए चलो रोहित, हम किसी और लोकेशन पर चलते हैं।
ठीक है, ये इंटरवल टाइमर के लिए अच्छा रहेगा।
Absolutely let's let's do that.
नए लोकेशन पर चलते हैं।
All right दोस्तों, जैसा कि आप सबने देखा, हमने टाइम लैप्स वीडियो को कितने अच्छे से शूट किया हमारे डीएसएलआर के टाइम लैप्स फीचर को यूज़ करते हुए। अब इंटरवल टाइमर की तरफ़ बढ़ते हैं। अब हम खास तौर पर आपके लिए इंटरवल टाइमर के बारे में बात कर रहे हैं जिनके पास built in time lapse feature नहीं है। आ, सब कुछ सेट करने के बाद इसमें बहुत अलग तरह के फ़ायदे हैं जो इंटरवल टाइमर मोड को यूज़ करते हुए आपको देखने को मिलेंगे। इस प्रोसेस में कैमरा आपके स्टिल इमेजेस को वीडियो में कंपाइल नहीं करता है जैसा कि टाइम लैप्स मोड आपके लिए करता है। आ, मैं आपको बता दूँ कि इंटरवल टाइमर मोड को यूज़ करने के बाद आपको मिलती हैं सिर्फ़ स्टिल इमेजेस। लेकिन इससे पहले कि हम शूट करें आ, रोहित तुम मैनुअल सेटिंग्स के बारे में क्यों नहीं बताते जो कैमरा में यूज़ कर सकते हैं जो कि मेरे ख्याल से बहुत ज़रूरी भी हैं।
हाँ बिल्कुल। हाँ बहुत बहुत ज़रूरी है। पहली चीज़ जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, मेक श्योर कि आपने अपना एक्सपोजर लॉक किया हुआ हो। तो आप जो भी शूट कर रहे हैं, बहुत ज़रूरी है कि आप अपना एक्सपोजर लॉक कर लें और मेक श्योर कि कोई भी फीचर जैसे कि वाइट बैलेंस या कोई और फीचर ऑटो में टर्न ऑन ना हो, सब कुछ ऑफ होना चाहिए और वो ऑटो मोड पर नहीं होना चाहिए।
राइट करेक्ट हम्म
और फिर जब आपको एक्सपोजर मिल जाए तो ये बहुत ज़रूरी है कि आप अपना लेंस ऑटो मोड से मैनुअल मोड पर स्विच कर दें।
हम्म ओके।
ये बहुत ज़रूरी है।
एक और ज़रूरी बात, जब आप बिल्ट इन टाइम लैप्स और इंटरवल टाइमर सेट करते हैं तो इसमें थोड़ी बहुत मैथमेटिक्स होते हैं जब इंटरवल टाइमर की बात आती है तो आपको एक रफ कैलकुलेशन रखनी पड़ती है कि कितना लंबा वीडियो आपको चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल।
आप कैमरे से कितने पिक्चर्स को शूट करना चाहते हो तो कैमरे पर एक खास पैरामीटर दिया हुआ है। ठीक है, तो आप ये कैलकुलेशन कैसे करेंगे? याद रखिए कि जो वीडियोस आपके टीवी पर चलते हैं वो 24 फ्रेम पर सेकंड पर चलते हैं। इसका मतलब एक सेकंड में आपका टीवी 24 पिक्चर्स दिखाता है। अब मान लीजिए कि आपको एक इंटरवल टाइमर वीडियो चाहिए जो कि दो सेकंड्स का हो। अब अगर एक सेकंड में 24 फ्रेम्स होंगे तो दो सेकंड में 48 इमेजेस होंगी। तो आपको कैमरे से करीब 48 इमेजेस तो लेनी ही चाहिए टू सेकंड के लॉन्ग वीडियो के लिए, जो कि कैलकुलेशन पर बेस्ड है। लेकिन हमारा सजेशन है कि आप थोड़े और एक्स्ट्रा फ्रेम शूट करें, क्योंकि आपको पता नहीं होता कि आप अपने वीडियो में किस तरह का आउटपुट इफ़ेक्ट चाहते हैं। तो थोड़े बहुत और एक्स्ट्रा फ्रेम के साथ शूट कीजिए। अगर 48 इमेजेस हैं तो मैं सजेस्ट करूँगा कि कम से कम 64 या 80 फ्रेम काफ़ी रहेगा, क्योंकि एक बार कैमरा सेट करने के बाद कैमरा अपना काम करना शुरू कर देता है।
बिल्कुल सही कहा, ऐसे शूट करना बहुत आसान हो जाता है।
या एब्सोल्युटली, एग्जैक्टली।
हाँ।
तो कैमरे को उसका काम करने देते हैं। जब तक कैमरा शूट कर रहा है तब तक हम आपको कुछ इंटरवल टाइमर वीडियोस दिखाते हैं जो हमने शूट किए थे। तो रोहित, चलो स्टूडियो वापस चलते हैं। या लेट्स डू दैट.
हाँ, बहुत अच्छा ख्याल है।
रोहित, जैसा कि मैंने तुमसे कहा था, तो अब हम आपको टाइम लैप्स वीडियोस दिखाते हैं जिसमें नेचर की ब्यूटी निखर कर सामने आती है। जरा इसको देखिए, यह है नाइट स्काई। इससे पहले कि हम जाएँ, आपको कुछ और टाइम लैप्स वीडियोस के साथ छोड़ जाते हैं जो कि हमने various Nikon school outdoor workshops में शूट किए थे। तब तक के लिए मुझे यानी नवीन और रोहित आपके निकॉन बडीज को दीजिए इजाजत।